Hi twelfhies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग अपने banking चैप्टर को पढ़ेंगे और banking चैप्टर के इंपॉर्टेंट कंसेप्ट देखेंगे जो कि हमें MCQs में पूछे जा सकते हैं, यानी कि हमसे MCQs में पूछे जा सकते हैं, सो हमें पता होने चाहिए। अभी अगर मैं आपको बोलूँ आपके आसपास बहुत सारे आप बैंकों से घिरे हुए हो, है ना, आपको पता है आसपास गली के नुक्कड़ नुक्कड़ पे बैंक खुल चुके हैं, वो सारे बैंक गाइस कमर्शियल बैंक कहलाते हैं। कैसे पता चलेगा कि वो कमर्शियल बैंक है? देखो उनका मेन काम होता है एक्सेप्ट करना डिपॉजिट और लेंडिंग ऑफ मनी, उधार देना। वो पब्लिक से पैसा लेते हैं और उधार देते हैं, वही काम सेंट्रल बैंक, कमर्शियल बैंक का होता है। कमर्शियल बैंक भी ना नॉर्मल बिजनेस की तरह प्रॉफिट कमाने आते हैं, कोई सेवा भाव, अ, सेवा भावना नहीं है, प्रॉफिट कमाने आते हैं। ये कुछ इन्वेस्टमेंट्स भी करते हैं जिससे इनको प्रॉफिट होता है। और सबसे पहली बात, ये जो भी हमसे डिपॉजिट लेते हैं उस पर कम इंटरेस्ट देते हैं और जो लोन देते हैं उस पर ज़्यादा इंटरेस्ट चार्ज करते हैं। तो मेन काम जो होता है कमर्शियल बैंक का वो भी क्या होता है, एक्सेप्ट करना deposit and lending of money. तो जो आपके आसपास आपको H D F C, Axis, I C I C I जितने बैंक दिखते हैं गाइस वो सारे कमर्शियल बैंक हैं। इसके बाद बात करते हैं सेंट्रल बैंक की। आप सब जानते हो सेंट्रल बैंक, हर एक देश में सेंट्रल बैंक होता है जो कि एक सिंगल बैंक होता है गाइस। और मेन जो है आपका सेंट्रल बैंक हमारे देश में जो है वो कौन सा है, आरबीआई, जिसे हम क्या बोलते हैं, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, जो कि मेन बॉडी कहलाता है। तो इस पर एक एमसीक्यू आता है कि जो आरबीआई है वो कौन सी बॉडी है, तो उसके लिए हम क्या वर्ड यूज करते हैं, एपेक्स बॉडी। इसको आरबीआई को हमने स्पेशल एक्ट के अकॉर्डिंग, यानी कि एक्ट पास किया, एक्ट जो पास किया था वो 1934 में किया था और उसके बाद सेंट्रल बैंक ऑपरेट हुआ। तो सेंट्रल बैंक 1 अप्रैल 1935 से इंडिया में काम कर रहा है, ठीक है। और इसकी अपनी एक अलग पहचान है जो मेनली क्या-क्या काम करता है, पूरे इंटायर banking सिस्टम को ऑपरेट करता है, रेगुलेट करता है, डायरेक्ट करता है, कैसे काम करना है इकोनॉमी में, क्या चीज़ें होनी चाहिए, सारा किसके हाथ में है, सेंट्रल बैंक के। सेंट्रल बैंक के जब आप फंक्शंस पढ़ोगे, सबसे पहला होता है उसमें करेंसी अथॉरिटी, यानी कि जो नोट इशू करे जाते हैं वो कौन करता है, सेंट्रल बैंक करता है। लेकिन इसमें बड़ी दिलचस्प बात है कि एक रुपए के नोट और कॉइन जो है गाइस वो हमारा फाइनेंस मिनिस्ट्री इशू करता है। तो आपको याद रखना है एक रुपए के नोट और कॉइन्स, ये आपके एमसीक्यू में आ सकता है। One rupee notes and coins कौन इशू करता है, फाइनेंस मिनिस्ट्री करता है, ठीक है। बाकी सारे आपके दो रुपए का, पांच रुपए का, दस रुपए का, बीस रुपए का, सारे नोट कौन करता है, आपका सेंट्रल बैंक करता है। सिर्फ एक रुपए के नोट को छोड़ के और कॉइन्स को छोड़ के सारे नोट्स कौन इशू करता है, आरबीआई।
सेकेंड चीज गाइस जो MCQs में आ सकती है, वन रुपी का जो नोट होता है उस पर जो सिग्नेचर होते हैं वो फाइनेंस सेक्रेटरी के होते हैं, जबकि अदर कोई भी नोट हो, चाहे दस का, बीस का, पचास का, सौ का, उस पर हमारे आरबीआई का जो गवर्नर होते हैं उनके नोट पर साइन होते हैं। तो आपको ये ध्यान में रखना है, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं गाइस। इसके अलावा भी हमारे सेंट्रल बैंक के बहुत सारे फंक्शंस हैं, जैसे bankers to the bank, government का बैंक कहलाता है, गवर्नमेंट का एडवाइजरी काम करता है, और जितना भी कस्टोडियन है कैश रिजर्व का, यानी कि कमर्शियल बैंक अपना पैसा कुछ अमाउंट सेंट्रल बैंक में जमा कराते हैं। तो वही अभी हम चीज़ें पढ़ने वाले हैं जो रेट में काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं, तो अब नहीं होना है, ठीक है। बहुत आसान है। एक रेट होता है गाइस रेपो रेट, जिसे हम रीपर्चेज रेट कहते हैं, यानी कि हमारा जो सेंट्रल बैंक है वो लोन देता है किसे, कमर्शियल बैंक को, तो रेपो रेट उसे कहते हैं, जो उस पर जो इंटरेस्ट चार्ज करा जाता है उसको रेपो रेट बोलते हैं। अगर ये लोन शॉर्ट टर्म नीड्स के लिए लिया गया है, यानी कि थोड़े समय के लिए, लेकिन अगर यही लोन लॉन्ग टर्म नीड्स के लिए लिया जाए, यानी कि सेंट्रल बैंक लेंड करे मनी कमर्शियल बैंक को उधार दे लॉन्ग टर्म नीड्स के लिए, तो उसका नाम बदल जाता है, उसको हम बोलते हैं बैंक रेट, याद रहेगा, ठीक है। इसके बाद अगर ऐसा हो कि कमर्शियल बैंक को उधार देना पड़ जाए सेंट्रल बैंक को, सेंट्रल बैंक उधार ले रहा है किससे, कमर्शियल बैंक से, तो उसे हम रिवर्स रेपो रेट कहते हैं। क्या कहते हैं, रिवर्स रेपो रेट, ठीक है। तो ये तीन रेट्स आपको याद होने चाहिए। चौथा रेट है गाइस लीगल रिजर्व रेशो या लीगल रिजर्व रिक्वायरमेंट जिसे कहते हैं। अब ये क्या होता है, इसमें दो टाइप के रेशो आते हैं। अब मैं आपको बताती हूँ क्या होता है कि एक होता है हमारा कमर्शियल बैंक, ठीक है, और यहाँ पे है हमारा आरबीआई, राइट। अब एक बंदा गया बैंक के पास और अपने पैसे जमा कराए दस हजार, ठीक है। अब बैंक दस हजार रुपये अपने पास रखेगा, ठीक है, क्योंकि ये गया था जमा कराने। अब बैंक क्या करेगा, इस दस हजार रुपये में से एक रेशो निकालेगा cash reserve ratio, let suppose करो फाइव परसेंट, तो दस हजार का फाइव परसेंट हो गया पाँच सौ रुपये, ठीक है। दूसरा एक निकालेगा statutory liquidity ratio. Statutory liquidity ratio क्या होता है कि भाई बैंक अपने पास भी कुछ पैसा रखता है बचा के, बाकी का पैसा उधार पे दे सकता है। जैसे सपोज करो वो भी है फाइव परसेंट, तो दस हजार का फाइव परसेंट है पाँच सौ। अब बैंक ने अगर पाँच सौ रुपये रिजर्व के निकाल लिए कैश रिजर्व रेशो, पाँच सौ रुपये निकाल लिए स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो के, तो दस हजार में से हजार गए, बचे कितने, नौ हजार। नौ हजार रुपये बैंक उधार पर पब्लिक को दे सकता है, जो इसने इससे एक्सेप्ट किया, ए से लिए थे। अब ये उधार पे B C D E F को कितना दे सकता है, नौ हजार, after deducting cash reserve ratio, statutory liquidity ratio. अब बात करते हैं कैश रिजर्व रेशो क्या होता है। That is the minimum requirement जो हमें आरबीआई के पास देनी होती है, यानी कि ये पाँच सौ रुपये सीधा आरबीआई के अकाउंट में आरबीआई के पास चले जाएंगे, इसके पास नहीं रहेंगे।
और जो स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी होती है ये बैंक अपने पास मेंटेन करता है कि भाई कल को अगर कोई मेरे से पैसा मांगने आ जाए तो मैं खाली ना हूँ कि भाई मेरे पास तो पैसा है नहीं, मैंने तो सारा कुछ उधार पे दे दिया। तो वो होता है स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो। स्टैट्यूटरी मतलब जो वैधानिक हमें लीगली रखना है लिक्विडिटी मेंटेन करने के लिए, यानी कि पैसे का लेन देन हमारे से होता रहे। तो पाँच सौ रुपये स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो जो एक बैंक को अपने पास मेंटेन करके रखना पड़ता है to maintain the liquidity in the firm, liquidity in the bank, ठीक है, तो उसे स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी कहते हैं। ये बैंक अपने पास रखेगा पाँच सौ। और कैश रिजर्व रेशियो कौन सा होता है, जो बैंक कमर्शियल बैंक आरबीआई के पास जमा करा देता है, ठीक है, उसे बोलते हैं। इसके बाद गाइस एक टॉपिक है ओपन मार्केट ऑपरेशन, ओएमओ जिसे बोला जाता है। ये क्या होता है कि हमारा आरबीआई जो है ये मनी को पूरा कंट्रोल करके चलता है, ठीक है। जब इसको लगता है कि लोगों के पास बहुत पैसा आ गया है, पैसा ही पैसा है लोगों के पास, तो ये उनसे पैसा लेता है, क्योंकि जब ज़्यादा पैसा हो जाता है तो महंगाई हो जाती है, इन्फ्लेशन आ जाता है। तो ये उनसे पैसा कैसे लेता है, ये अपनी सिक्योरिटीज़ मार्केट में आकर सेल करता है। सेल करता है तो लोग खरीदने लगते हैं, पैसा आरबीआई के पास आ जाता है, ठीक है। ये मार्केट में आके क्या करेगा, अपनी सिक्योरिटीज़ को सेल करेगा और लोग कमर्शियल बैंक उन सिक्योरिटीज़ को खरीदते हैं और पैसा आरबीआई के पास आ जाता है। दूसरा चीज़, अगर इसको लगता है कि इकॉनमी में पैसा कम है, पैसा डालना है, तो ये अपनी सिक्योरिटीज़ को खुद से परचेज करता है, सिक्योरिटीज़ को मार्केट से परचेज करता है ताकि लोगों के पास और पैसा आ जाए, ठीक है। तो लोगों के पास पैसा आ जाता है तो इकॉनमी में पैसा इनफ्लो होने लगता है कि भाई लोग कमर्शियल बैंक की तरफ से पैसा प्रवाह हुआ। अब कैसे फ्लो हुआ कि भाई इसने सिक्योरिटीज़ को आके परचेज किया, लोगों से खरीदा, तो इसने अपनी तरफ से पैसा दिया, ठीक है। तो ये चीज़ गाइज आते हैं ओपन मार्केट ऑपरेशन में, जो कि हमारा आरबीआई करता है। तो आपको ये ध्यान रखना है कौन करता है, आरबीआई करता है। तो ये थे guys important concept banking chapter के। आई होप आप लोगों को समझ आए होंगे। Thank you.